नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, DRDO ने दो तरह के टेस्ट को कंडक्ट किया है, जिसमें से पहला टेस्ट SFDR का किया गया है। तो दोस्तों, DRDO ने एक मिसाइल सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है और यह किसी मिसाइल को सुपरसोनिक स्पीड से काफ़ी ज़्यादा दूरी पर मौजूद हवाई खतरों को रोकने में सक्षम बनाएगा। और सॉलिड फ्यूल डक्टेड रैमजेट यानी कि SFDR booster का परीक्षण ओडिशा के चांदीपुर एकीकृत परीक्षण रेंज यानी कि ITR से किया गया है। वहीं SFDR test से DRDO को हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलों की मारक क्षमता की सीमा बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी और SFDR आधारित सिस्टम किसी भी मिसाइल को सुपरसोनिक गति से उन हवाई खतरों को रोकने में सक्षम बनाएगा, जो काफ़ी दूरी पर मौजूद हों। वहीं रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि SFDR का परीक्षण सफल रहा है और इस कॉम्प्लेक्स मिसाइल सिस्टम ने शानदार प्रदर्शन किया और मिशन के सभी उद्देश्य पूरे किए हैं। रक्षा मंत्रालय के मुताबिक टेलीमेट्री रडार और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल ट्रैकिंग सिस्टम जैसे कई उपकरणों द्वारा जुटाए गए डेटा से प्रणाली के सटीक प्रदर्शन की पुष्टि हुई है। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने SFDR के सफल परीक्षण के लिए DRDO को बधाई दी है और उन्होंने इसे देश में महत्वपूर्ण मिसाइल टेक्नोलॉजी के विकास की दिशा में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर बताया है। और इस सिस्टम के डिजाइन विकास और परीक्षण में शामिल टीम की सराहना करते हुए DRDO के अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी ने कहा है कि SFDR के सफल परीक्षण के बाद हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल की मारक क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। वहीं आपको बता दूं कि SFDR missile technology विश्व में गिने चुने सिर्फ कुछ ही देशों के पास उपलब्ध है और यह मिसाइल भारत की सरफेस टू एयर और एयर टू एयर दोनों ही मिसाइलों को बेहतर प्रदर्शन करने और उनकी स्ट्राइक रेंज बढ़ाने में मदद करेगा। वहीं किसी भी मिसाइल की स्पीड बढ़ाने के लिए अब रैम जेट इंजन का प्रयोग किया जा रहा है और भारत की सबसे तेज मिसाइल ब्रह्मोस में भी यही इंजन लगा हुआ है और इसकी मदद से मिसाइल की रफ्तार तीन गुना तेज हो जाती है। और अगर किसी मिसाइल की क्षमता 100 किलोमीटर दूर तक है तो उसे रैम जेट इंजन की मदद से 320 किलोमीटर तक किया जा सकता है और इस मिसाइल की मारक क्षमता 100 से 200 किलोमीटर तक है। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं अपनी दूसरी खबर की ओर। तो दूसरी खबर ये है कि भारतीय सेना और DRDO ने पिछले 15 दिनों में देश के कई स्थानों से पिनाका मिसाइलों का सफल परीक्षण किया और कुल मिलाकर 24 परीक्षण किए गए हैं और इन परीक्षणों में पिनाका मिसाइल ने टारगेट को पूरी तरह सटीकता और गति के साथ ध्वस्त कर दिया है और उसने तय मानकों को भी पूरा किया है। और इस टेस्ट में Pinaka M K one enhanced rocket system और पिनाका एरिया डिनायल म्यूनिशन रॉकेट सिस्टम का सफल परीक्षण किया गया है और यह दोनों ही तकनीक पिनाका मिसाइल सिस्टम का नया वर्जन है और इससे इसकी उड़ान क्षमता, नेविगेशन, सटीकता और गति में बढ़ोतरी होगी। और इस मिसाइल के सारे सिस्टम ने तय मानकों को सफलतापूर्वक पार किया और उच्चतम सटीकता से टारगेट को ध्वस्त कर दिया है। वहीं आपको बता दें कि पिनाका मिसाइल सिस्टम 44 सेकंड में 12 मिसाइल लॉन्च करती है, यानी करीब हर चार सेकंड में एक मिसाइल फायर होती है और 214 कैलिबर के इस लॉन्चर से एक के बाद एक 12 पिनाका रॉकेट दागे जा सकते हैं, यानी दुश्मन के ठिकाने को कब्रिस्तान में बदलने के लिए ये सबसे बेहतरीन हथियार है। और रॉकेट लॉन्चर की रेंज सात किलोमीटर के नजदीकी टारगेट से लेकर 90 किलोमीटर दूर बैठे दुश्मन को नेस्तनाबूद कर सकता है। वहीं इस रॉकेट लॉन्चर के तीन वेरिएंट हैं, एक है एम के वन, यह 40 किलोमीटर तक हमला करने के लिए है। वहीं दूसरा है एम के टू लॉन्चर जो 90 किलोमीटर तक हमला कर सकता है और तीसरा है एम के थ्री रॉकेट लॉन्चर जो अभी निर्माणाधीन है, ये 120 किलोमीटर तक हमला कर सकता है और इस लॉन्चर की लंबाई 16 फीट 3 इंच से लेकर 23 फीट 7 इंच तक है। वहीं इस लॉन्चर से छोड़े जाने वाले पिनाका रॉकेट के ऊपर हाई एक्सप्लोजिव फ्रेगमेंटेशन यानी कि cluster bomb, anti personnel, anti tank और बारूदी सुरंग उड़ाने वाले हथियार भी लगाए जा सकते हैं और यह रॉकेट 100 किलोग्राम तक के वजन के हथियार उठाने में भी सक्षम है। और इस मिसाइल सिस्टम की शुरुआत 1986 में हुई थी। वहीं पिनाका रॉकेट की स्पीड पाँच हज़ार सात सौ सत्तावन पॉइंट सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी कि एक सेकंड में 1.61 किलोमीटर की गति से हमला करता है और दुश्मन को इतना भी मौका नहीं मिलता कि वह टारगेट से दूर भाग सके। और आप लोग इस पिनाका रॉकेट लॉन्चर की ताकत का अंदाजा कुछ इस तरह लगा सकते हैं कि कारगिल युद्ध के दौरान इस मिसाइल को टाटा ट्रक पर लोड करके ऊंचाई वाले इलाकों में भेजा गया था और वहां पर इस रॉकेट ने दुश्मन के ठिकानों की धज्जियां उड़ा दी थी और सभी पाकिस्तानी दुश्मनों को पहाड़ पर बनाए अपने बंकरों को छोड़कर भागना पड़ा था या फिर वो मारे गए थे, क्योंकि ये रॉकेट इतनी गति से हमला करता था कि दुश्मन को संभलने का मौका ही नहीं मिलता था। अब आप लोगों का क्या कहना है DRDO के इस SFDR test पर और पिनाका रॉकेट लॉन्चर के टेस्ट पर? कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।